मूंग की तो आपको बता दे कि मध्यफर्देश में इस पार गर्मी सीजन के मूंग का उत्पादन जोरदार हुआ है इसके साथ ही पंजाब में भी इस सीजन में मूंग का रग बालग बग दो गुना होकर सक्तानवे हजार दोसो पचास एकड होचला है और इसी को ध्यान में रखते वे पंजाब सरकार ने किसानों की मूंग फसल की MSP से खरीदी करने का आश्वासन दिया वरतमार में मूंग की खेती पिछले साल के पचास हजार एकड की तुलना में लग भग सतानवे हजार दोसो पचास एकड यानि की 38,900 हेक्टेर में की गई है आपको बता दें कि पंजाब में चार से पाच कुइंटल प्रती एकड की औसद उपज के साथ लग वक चार लाग कुइंटल दलन उत्पादन की उम्मीद है वही बेस्ट कॉलिटी की नई मूं 100 उरपे बढ़कर 5550 से 6650 उरपे प्रती कुइंटल पर पहुँच की है हाला कि लंबी तेजी की इसमें गुंजाइश अभी नजर नहीं आ रही है वही दूसरी और मसूर में भी सीमित पूच परक रहने और नीचे दामों पर विक्वाल पीछे हटने के कारण भाव में सुधार रहा मसूर 50 उरपे बढ़कर 6650 उरपे प्रती कुइंटल पर पहुँच गई वही मुंबई में आयतित उड़त और चने के दामों में गिरावट आई है इन दौर में भी हलकी क्वालिटी की चने की आवक अच्छी रहने और मिलो की लेवाली कम रहने से भाव में आशिक गिरावट रही चना काटा 25 उरपे टूट कर 4800 से 4825 उरपे प्रती कुइंटल ही रहे गया तो यानि कि अभी ओवरॉल कूल मिलाकर दालों की जो स्थीती है वो नर्मी वाली ही देखने को मिल रही है जहां पर आयात किया जा रहा है तो वही इसमें दालों में जो लेवाल है वो भी कही न कहीं कम होता नजर आ रहा है जिसकी वैसे दालों के जदा में उन्में एक नर्मी देखने को मिल रही है